हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Complex Analysis में 100% इंपॉर्टेंट एक चैप्टर है The Calculus of Residues, उसका मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये एग्जाम्पल लेके आया हूं। ये एग्जाम्पल काफी बड़ा है और लॉन्ग क्वेश्चन में आने के लिए 100% इंपॉर्टेंट है। इस एग्जाम्पल को करने के बाद मैं ये भी बताऊंगा कि अगले लेक्चर में मैं आपके लिए कौन-कौन से 100% इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं। तो इस क्वेश्चन को देखिए। प्रूव that 0 से 2 pi sine square theta upon a plus b cos theta d theta equal 2 pi upon b square, a minus under root के अंदर ए स्क्वायर बी स्क्वायर, लेकिन ये शर्त है ए की वैल्यू बी से बड़ी है और दोनों 0 से बड़े हैं। क्लियर? आइए एक बात बताता हूं मैं तुम्हें कि यूनिट सर्किल के लिए, यूनिट सर्किल के लिए मॉड जेड की वैल्यू अगर 1 है तो इसका मतलब जेड इक्वल ई की पावर आई थीटा। क्लियर? अगर मैं डी जेड निकालता हूं तो ये हो गया ई की power I theta I into d theta. तो डी जेड इक्वल हो गया ई की पावर आई थीटा की जगह पर z into I d theta. अगर मुझे डी थीटा की वैल्यू चाहिए तो d z upon I z. ये कंटूर इंटीग्रेशन में मॉड जेड का मान 1 पर ही काम करेगा। ये मैंने लेक्चर 1 में डिटेल में समझाया है कि आखिर The Calculus of Residues की डेफिनेशन क्या होती है। ठीक है, एक और चीज देखिए, यहां साइन थीटा कॉस थीटा है तो कॉस थीटा इक्वल होता है ई की पावर आई थीटा माइनस के आई थीटा अपॉन 2, और साइन थीटा होता है ई की पावर आई थीटा माइनस के minus I theta upon two I. अब इन्हें क्योंकि मुझे ये जेड में बदलना है, कर्व में लाना है, तो इस कोस थीटा को मैं कैसे लिख सकता हूं? यहां देखिए कॉस थीटा इक्वल इस 1/2 को तो मैं ऐसे लिख सकता हूं, इसकी जगह पर यहां से देखो जेड और ये माइनस है तो ये बन जाता है 1 अपॉन जेड। इसे सॉल्व करोगे 1/2 z square minus one upon z, तो मैं यहां लिखे देता हूं, ये आपका आ गया कॉस थीटा। क्लियर? अब साइन थीटा देखिए यहीं ले लेते हैं, sine theta equal one upon two I, इसकी जगह पर जेड, ये बन गया माइनस के 1 अपॉन जेड। यहां देखो ये प्लस के, ये गलती कर दिया मैंने, यहां प्लस का साइन था, यहां माइनस, इस जेड को एलसीएम लेंगे तो 1 अपॉन टू आई जेड और जेड स्क्वायर माइनस 1, ये हो गया आपका साइन थीटा। अगर वो कहता है साइन स्क्वायर थीटा तब हम कैसे करेंगे? अगर मैं साइन स्क्वायर थीटा निकालता हूं तो यहां हो जाएगा माइनस के फोर जेड स्क्वायर और जेड स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। आप कहेंगे माइनस कहां से आ गया, टू टू जब फोर हो गया, आई स्क्वायर का minus z square whole square. सारी वैल्यू निकाल के मैंने आपके सामने रख दी है। अब आइए इसको हम कैसे लिखेंगे, इसे बनाएंगे सी, क्योंकि अब मैं जेड में कर रहा हूं। साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी है, जेड स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन माइनस के फोर जेड स्क्वायर इंटू A plus B, cos theta की वैल्यू ये रही b upon two z bracket में z square plus one into d theta की वैल्यू ये रही d z upon I z. मैंने सारी वैल्यू लिख दी, कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आइए अब इसे ज्यों की त्यों लिखिए। अभी C z square minus one का होल स्क्वायर अपॉन माइनस के फोर जेड स्क्वायर और यहां एलसीएम ले लो, कितना आएगा two a z plus b bracket में जेड स्क्वायर प्लस वन सबके बटे टू जेड और यहां d z upon I z. अब एक काम करते हैं, इस जेड से तो इस जेड को काट देते हैं, इस टू से ये टू बार गया और इस आई को ऊपर लिखेंगे, यहां लिखे देता हूं तो ये माइनस के आई अपॉन, ये आई अपॉन में है ऊपर यहां जाएगी, इससे ये कै बार कटेगा टू बार, बाहर ही लिखे देता हूं माइनस के टू। यहां क्या बचा अब ये देख लीजिए, C z square minus one का होल स्क्वायर अपॉन यहां केवल जेड स्क्वायर बचा और यहां इसकी टू ए जेड प्लस के b z square plus b अंदर मल्टीप्लाई करोगे इसमें तो बी और यहां बचा डी जेड। यहां तक अभी तक कोई परेशानी नहीं हुई होगी, अब तो बीएससी फाइनल ईयर में पढ़ रहे हैं आप, ठीक है। अगर मजा आ रहा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं हर रोज एक न्यू वीडियो अपलोड करता हूं और तुम्हारी सेवा के लिए हर समय तैयार रहता हूं, ठीक है। चलिए इसमें से एक काम करते हैं, जेड को खाली करते हैं, इस बी को कॉमन लेते हैं, इससे तो ये कट गया, यहां आई अपॉन टू बी आ जाएगा, इस पे कोई फर्क नहीं है। यहां ये जेड स्क्वायर है, अगर ये बी कॉमन लिया तो यहां जेड स्क्वायर बचा, यहां हो गया two a upon b z और इसकी जगह पर वन, बाहर डी जेड। यहां तक कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आइए अब मैं इसे लिख सकता हूं इक्वल टू, यहां से थोड़ा दिखाई दे रहा होगा, C F Z D Z, where F Z equal, इसे मैं आई मान लेता हूं, लेट आई बराबर एफ जेड इक्वल बन गया जेड स्क्वायर माइनस वन का whole square upon z square bracket में z square plus two a upon b z plus के वन। अब मुझे क्या निकालना है, रेजिड्यू। रेजिड्यू निकालने के लिए एफ जेड के डिनोमिनेटर को जीरो के बराबर रखते हैं और फैक्टर करते हैं, ठीक है। The residue of F Z of F Z at z square और z square plus two a upon b z plus one equal to zero. यहां से पहले इसे ही सॉल्व कर लो तो z square equal to zero, इसका मतलब जेड बराबर जीरो और कितने ऑर्डर का हो गया, ऑफ ऑर्डर टू। तो इसे हम ऑर्डर वाले मेथड से निकालेंगे जो वन अपॉन फैक्टोरियल वाला था, या फिर पूरे को एक्सपेंड करके coefficient of one upon Z लेंगे तो भी हो जाता है। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि लेक्चर वन और लेक्चर टू हंड्रेड परसेंट देखें, नहीं फिर समझ में नहीं आ रहा होगा। ठीक है, इस पर मिल गया। अब इसको रखो जीरो के बराबर, and z square plus two a upon b z plus one equal to zero. Shridharacharya से निकालेंगे तो minus two a upon b, under root के अंदर four a square upon b square, four a की जगह पे वन, सी की जगह पे वन अपॉन टू ए, तो माइनस के two a upon b plus minus four common आ जाएगा तो टू और बी भी कॉमन आ जाएगा, अंडर रूट में बचा a square minus b square upon two. इसे मैं टू कॉमन लेके ये कट सकता है तो यहां बचेगा माइनस के a upon b plus minus one upon b under root के अंदर a square minus b square. ये जेड की वैल्यू दो बनेंगी। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन काफी बड़ा है और मजेदार है, पूरा एक एक पॉइंट समझाऊंगा आपको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो मैंने ये वैल्यू यहां अलग अलग लिख दी है। एक बार प्लस का साइन लेंगे तो ये आएगा और माइनस का साइन लेंगे तो ये आएगा, और बी मैंने सबके नीचे लिख दी है। अब यहां हम क्या देख रहे हैं, अगर इसको मैं मोड में लूं तो ये नेगेटिव ही रहेगा छोटा, लेकिन इसे लूं तो माइनस माइनस प्लस, भाई मोड के अंदर ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो इसको मैं कह रहा हूं चलिए अल्फा से, और इसे कह रहा हूं बीटा से। तो मैंने यहां क्या देखा, जब इसका मोड लेता हूं तो जो बीटा का मोड है ये ग्रेटर देन वन बन जाएगा, क्योंकि ये प्लस ये प्लस और ए की वैल्यू ऑलरेडी बड़ी है बी से, ये दिखा रहा है। तो इसका मतलब beta is greater than one, so beta lie करेगा आउटसाइड ऑफ सर्किल सी, क्योंकि मैंने बताया था ये यूनिट सर्किल पर चलता है, इसीलिए कंटूर के अंदर होना चाहिए, और रेडियस इसकी वन से ज्यादा हो जाएगी तो बाहर निकल जाएगा। तो ये जो है यहां लाई नहीं करेगा, हमें इनसाइड वाला चाहिए। और जो अल्फा है वो बनेगा लेस देन वन। पूछिए क्यों, कि मोड लेने पर अगर मैं यहां से माइनस कॉमन लेता हूं तो यहां अंदर माइनस आ जाएगा। क्लियर, ये तो ऑलरेडी पॉजिटिव ही रहेगा क्योंकि ए की वैल्यू बी से बड़ी है, लेकिन यहां प्लस है यहां माइनस है, तो अगर मैं बाहर माइनस मोड लगाता हूं तो यहां नेगेटिव आ जाएगा अगर आप माइनस कॉमन लेंगे। जैसे कि माइनस कॉमन लेंगे तो यहां तो पॉजिटिव आएगा, लेकिन यहां नेगेटिव, ये लाई करेगा inside the circle, so that alpha lie करेगा इनसाइड ऑफ सर्किल सी। अब एक और शर्त है कि ये बड़ा एक से है और ये छोटा कब होगा, अगर मैं ये कह दूं mod alpha into mod beta की वैल्यू वन है, कैसे? अगर आप देखिए, मैं ये कहता हूं mod alpha equal one upon mod beta. एक बात बताइए, आपने ही कहा है कि इसकी वैल्यू एक से ज्यादा है, मानो यहां कितनी हो एक से ज्यादा, दो हो, तीन हो, चार हो, जितनी यहां ज्यादा होगी वैल्यू इसकी उतनी ही एक से कम हो जाएगी। यहां मैं दो कर दूं तो एक बटे दो एक से कम नहीं हो गया, पांच सौ रख दूं तो एक बटे पांच सौ एक से कम हो गया। तो इसका मतलब ये कंडीशन इसको भी सेटिस्फाई कर रही है। आगे देखिए, जिस पर लाई करता है इनसाइड द सर्किल उसी पर रेसिड्यू निकलती है, बाकी पर रेसिड्यू नहीं निकलती। Now so that the residue of fz at z बराबर alpha and z equal zero of order two. यहां देखिए z equal zero निकाला था, कितने ऑर्डर का, दो, एक तो इस पे निकलेगी रेसिड्यू और एक इस पे निकलेगी अल्फा पे। तो पहले अल्फा पे निकाले लेते हैं। चलिए, therefore residue of fz at the simple pole z equal alpha, तब limit z tends to alpha z minus alpha into f z। इसका मतलब z tends to alpha z minus alpha f z की वैल्यू मैंने कहां माना था, ये रहा एफ जेड, तो ये z स्क्वायर माइनस वन का whole square upon z square, और इसकी वैल्यू जो फैक्टर बने थे वो क्या बने थे, z माइनस अल्फा और z माइनस बीटा। अगर आपने ये अल्फा कह दिया तो एक फैक्टर हो गया z माइनस अल्फा, ये बीटा हो गया तो ये फैक्टर हो गया z माइनस बीटा। कहने का मतलब इसके जो फैक्टर बने वो बने z माइनस अल्फा और z माइनस बीटा। इससे ये कट गया, अल्फा रखेंगे यहां पर तो ये अल्फा स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, ये हो गया अल्फा स्क्वायर, ये अल्फा माइनस बीटा। अब देखना एक ही झटका में इसको खत्म कैसे कर रहा हूं। देखिए इस पार्ट को मैं अगर ऐसे लिखूं alpha minus one upon alpha का होल स्क्वायर, तो एलसीएम लेके आएगा अल्फा स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन ये वाला अल्फा स्क्वायर। क्लियर? तो सिर्फ बचा आपका नीचे अल्फा माइनस बीटा। अब यहां देखिए ये क्या है, अल्फा की जगह पर वन अपॉन बीटा या मॉड बीटा की जगह पर वन अपॉन अल्फा कर दूं तो ये ऊपर हो जाएगा बीटा। इससे तो इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, अल्फा माइनस बीटा का whole square upon alpha minus beta. इससे समझ गए बच्चों, बीटा इधर लाओगे तो वन अपॉन अल्फा हो गया, ये लिख दिया। इससे ये कट गया, क्या बचा अल्फा माइनस बीटा। अब यही देख लीजिए आ जाएगा, इस पार्ट में से इसको माइनस करेंगे तभी तो कहलाएगा अल्फा माइनस बीटा। तो देखिए ए से तो ये कट जाएगी, माइनस करने पर ये वाला प्लस हो जाएगा, एक और एक दो, टू अंडर रूट के अंदर A square minus B square upon LCM दोनों का सेम था बी।
ये निकला आपका रेसिड्यू अल्फा पर, लेकिन एफ जेड था क्या वो रखें, ये मैंने मान लिया था, ये रहा आई, ये है एफ जेड, तब I इक्वल आएगा मेरे बच्चों I upon two B C F Z D Z. तो एफ जेड डी जेड में कितने की मल्टीप्लाई हो रही है, आई अपॉन टू बी, इसकी वैल्यू मैंने निकाल ली। तो इसमें कितने की मल्टीप्लाई करोगे, I upon two B into two upon B under root के अंदर A square minus B square. इस टू से टू कट गया, आंसर आया I upon B square, B square under root के अंदर A square minus B square. अभी मैंने केवल अल्फा पे निकाली है, अभी मुझे इस पर और निकालनी है z बराबर जीरो ऑफ ऑर्डर टू, फिर इन दोनों को जोड़ना है, फिर कोची रेसिड्यू थ्योरम लगानी है two pi I sum of residue, तब जाके कंप्लीट आंसर होगा। अगर क्वेश्चन एग्जाम में आ गया, जो स्टूडेंट कराएगा प्रोफेसर दिल खोल के नंबर देगा उसको, हर स्टूडेंट के बस की नहीं है ये क्वेश्चन। चलिए आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए अब निकालेंगे रेसिड्यू z बराबर जीरो पे ऑर्डर टू के लिए। तो फैक्टोरियल वाले से डिफरेंशियल करने में परेशानी रहेगी, दूसरा मेथड बताऊंगा। Now residue of F Z at Z बराबर जीरो पर ऑफ ऑर्डर टू, तो खैर मैंने पहले ही बता दिया था। तो एफ जेड यहां क्या बनेगा, I upon two B into यहां कितना है जेड स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, नीचे Z square Z square plus two A upon B Z plus one. इसमें रेसिड्यू निकालेंगे हम। देखिए यहां से जेड स्क्वायर कॉमन लो तो जेड की घात चार, आई अपॉन टू बी यहां से कॉमन लो तो जेड की घात चार, यहां बचा one minus one upon Z square का होल स्क्वायर, इसको कॉमन लो तो यहां भी हो गई चार, यहां बचा वन, यहां टू ए अपॉन बी, इसकी जगह पे वन अपॉन जेड, यहां हो गया वन अपॉन जेड का स्क्वायर, ये तो कट गया। चलिए इधर देखिए आ जाएगा, नहीं आएगा तो यही लिखता हूं I upon two B one minus one upon Z square, इसे ऊपर ले जाइए, प्लस के two A upon B one upon Z plus one upon Z square का होल इनवर्स, बाइनोमियल थ्योरम से खोल देंगे। इसका तो होल वर्ग है, ये गलती कर रहा था, तो I upon two B one plus one upon Z four minus two upon Z square, इसे बाइनोमियल थ्योरम थे one minus two A upon B one upon Z minus one upon Z square, इतना ही बहुत है। अब इसमें से मुझे कोफिशिएंट लेना है वन अपॉन जेड का। ये रूल कब अपनाते हैं, जब ऑर्डर एक से ज्यादा हो, एनी ऑर्डर के लिए, या तो फैक्टोरियल वाला मेथड या सबको एक्सपेंड करके coefficient of one upon Z लेते हैं। तो वन अपॉन जेड का कोफिशिएंट लेंगे, इतनी ही मल्टीप्लाई करूंगा, ज्यादा नहीं। तो यहां देखिए ये आई अपॉन टू बी, इस वन की मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो छोड़ो, इसे लेंगे ही नहीं, इसमें करेंगे तो कितना आएगा माइनस के two a upon b one upon z, one की इसमें करेंगे जेड स्क्वायर, इसकी सब में करेंगे छोड़ दो बस, इतना ही बहुत है, क्योंकि मुझे तो coefficient of one upon z चाहिए। तो कितना आएगा यहां, इस टू से तो टू कट जाएगा, माइनस के I a upon b into b b square, ये क्या ले लिया मैंने, coefficient of one upon z. अब मेरे पास यहां ये रेसिड्यू निकली थी अल्फा पे, ये निकली है डबल ऑर्डर पर ये वाली, इन दोनों को प्लस करेंगे, फिर कोची वाला फॉर्मूला लगाएंगे two pi i sum of residue, answer आ जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो देखिए I इक्वल ये वाली आई जो मानी है, ये आई बराबर क्या होगा, two pi i multiply sum of residue. तो यहां two pi i sum of residue कितना है, पहले तो इसे लिख लीजिए, I upon b square under root के अंदर a square minus b square, और यहां ये बचा है माइनस के I a upon b square. इस आई के अंदर मल्टीप्लाई कर दो और बी स्क्वायर को कॉमन ले लो, तो two pi upon b square, I की इसमें करेंगे तो माइनस के ये a square minus b square, I की इसमें करेंगे आई स्क्वायर का माइनस माइनस प्लस ए। ये आई जो आया है ये है, और ये सब कुछ हल होकर यही था। क्लियर? क्वेश्चन पे लौट के आते हैं तो आई की वैल्यू कितनी है, जीरो से लेकर two pi sine square theta upon a plus b cos theta और डी थीटा इक्वल कितना है two pi upon b square, इसको पहले लिख दीजिए माइनस अंडर रूट के अंदर a square minus b square. कब? जब ए बड़ा है बी से और दोनों बड़े हैं जीरो से। तो मेरे बच्चों ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन था, सिंगल ही हो पाया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि नेक्स्ट वीडियो में मैं अपने मेंबर्स के लिए कौन-कौन से क्वेश्चन देने वाला हूं जो 100% इंपॉर्टेंट होंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कौन-कौन से क्वेश्चन देने वाला हूं, ये पांच क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन है ये d theta upon one plus a square minus two a cos theta d theta, ये कई बार एग्जाम में आया है। दूसरा क्वेश्चन ये है, इसकी जगह पर कॉस भी होगा तो भी इसका लगभग यही आंसर आता है। और ये जो क्वेश्चन है तीसरा, ये एक साल छोड़कर एक साल या ऑल यूनिवर्सिटियों में कभी किसी में कभी किसी में ये आता रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर राइटर की बुक में ये क्वेश्चन मिलेगा। चौथा क्वेश्चन ये कराऊंगा और पांचवा क्वेश्चन यहाँ कॉस थीटा की जगह पे साइन एन थीटा भी होगा, तब हम कैसे करेंगे ये क्वेश्चन कराऊंगा। तो इन क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन अगर एग्जाम में मिल गया तो आपकी फीस वसूल हो जाएगी। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए और पूरा कोर्स कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लें।